Hello students, welcome to Swami Vivekanand Institute. So in this lecture video we will discuss about part 2 on the international agreement. Part 1 international agreements के बारे में ऑलरेडी हमने डिस्कस कर लिया था लास्ट वीडियो में, जहां पर हमने convention, treaty, protocol and conference के कॉन्फ्रेंस के बारे में डिफरेंस यहाँ पे पता हमें चला था कि क्या-क्या डिफरेंस होता है कॉन्फ्रेंस, कन्वेंशन, प्रोटोकॉल और ट्रीटी के बीच में। साथ-साथ हमने कुछ एग्रीमेंट्स के बारे में डिस्कशन भी किया था, कुछ-कुछ कन्वेंशंस के बारे में डिस्कस किया था। सबसे पहले हमने डिस्कस किया था यहाँ पर 1971 का रामसर कन्वेंशन। जो रामसर कन्वेंशन था वो किस पे बेस्ड था? जो रामसर कन्वेंशन था वो बेस्ड था कि हमें किस तरीके से जो वेटलैंड्स हैं, ठीक है, वेटलैंड्स को किस तरीके से प्रोटेक्ट करना है। मैं रामसर कन्वेंशन का एक छोटा सा डिटेल और आप लोगों के लिए लेकर आऊंगी। तो रामसर कन्वेंशन किस पे बेस्ड था? जो वाटरफॉल हैबिटेट है उसको हमें किस तरीके से प्रोटेक्ट करना चाहिए। उसके बाद हमने डिस्कस किया था 1972 में, यहाँ पर हमने डिस्कस किया स्टॉकहोम डिक्लेरेशन के बारे में। स्टॉकहोम डिक्लेरेशन क्या बोलता है कि हमें किस तरीके से ह्यूमन Environment को प्रोटेक्ट करना है, ह्यूमन प्रोटेक्शन किस तरीके से करना है, वो 1972 में स्टॉकहोम कॉन्फ्रेंस में डिस्कस किया गया था। उसके बाद 1973 में हमने डिस्कस किया था सिटीज के बारे में कि जितने भी एंडेंजर्ड स्पीशीज हैं उनको हमें यहाँ पे प्रोटेक्ट करना है। और जो सिटीज से रिलेटेड कॉप हुई थी जो अभी 2022 नवंबर में हुई थी, दैट इज कॉप 19, जो कि किससे रिलेटेड थी? सिटीज से, कि किस तरीके से हमें एंडेंजर्ड स्पीशीज को यहाँ प्रोटेक्ट करके रख सकते हैं। ये गाइस हमने डिस्कस किया था। और हमने डिस्कस किया था डिफरेंस कॉन्फ्रेंस का और कन्वेंशन का। कॉन्फ्रेंस क्या होता है? एक लार्ज Environment होता है, large number of people groups are there, जहां पर they share a common topic and they discuss a common topic, जहां पे कॉमन टॉपिक के बारे में डिस्कशन होता है, वो होता है कॉन्फ्रेंस। कन्वेक्शन क्या है? जहां पर एक कन्वेक्शन की अगर मैं बात करूं तो एक स्मॉल मीटिंग या स्मॉल गैदरिंग को हम क्या बोलते हैं? कन्वेक्शन बोलते हैं। ट्रीटी क्या होता है? एक म्यूचुअल एग्रीमेंट साइन होता है दो पार्टीज के बीच में, एक सिग्नेटरी एग्रीमेंट होता है, एक कॉमन डिसीजन पे वो लोग आते हैं ताकि आगे कॉन्फ्लिक्ट्स ना हो, that is a treaty. Treaty के अलावा अगर मैं बात करूं तो हमने डिस्कस किया था यहाँ पे conference, convention, treaty and protocol. Protocol की अगर मैं बात करूं तो प्रोटोकॉल क्या होता है? प्रोटोकॉल इज, प्रोटोकॉल का मतलब क्या था? प्रोटोकॉल में आता है दैट इज, अगर हम स्टैंडर्ड्स की बात करते हैं, स्टैंडर्ड्स में क्या होता है? स्टैंडर्ड्स फिक्स होते हैं और स्टैंडर्ड फिक्स होने के बाद ऐसे कुछ प्रोटोकॉल्स जो कि हमें टाइम टू टाइम मेंटेन करके रहना चाहिए, ठीक है। प्रोटोकॉल्स को हमें क्या करना है? दो एग्रीमेंट जो होता है पार्टीज के बीच में, उसके बाद जो प्रोटोकॉल्स होते हैं वो हमें स्टैंडर्ड्स मेंटेन करके रखने चाहिए। तो अगर ये सारी चीजें हमें ध्यान में रखना हो तो हम इन एग्रीमेंट्स के बारे में आगे हम पढ़ेंगे।
दोबारा से हम इनके बारे में डिस्कस करते हैं कि कौन-कौन सी, अ, यहाँ पर पार्टीज, कॉन्फ्रेंस ऑफ पार्टीज हुई थी। तो ये सारे हमने डिस्कस कर ली है 1971 में, 1972 में और 1973 में, ये हमने डिस्कस यहाँ पर कर लिया है। अब हम यहाँ पर डिस्कस करते हैं 1979 की, ठीक है। सो गाइज यहाँ पर 1979 की अब हम डिस्कस कर रहे हैं, ये हमने ओवरव्यू ले लिया जो कि हमने लास्ट वीडियो में डिस्कस किया था। अब हम यहाँ पर डिस्कस कर रहे हैं 1979 का, ठीक है, ये पार्ट 2 का ही है। अब हम 1979 का यहाँ पर डिस्कशन करेंगे कि 1972 में कौन सी कन्वेंशन आई थी। सो स्टूडेंट्स देखिए 1979 में कॉन्फ्रेंस किस पे हुई थी? On long large trans boundary air pollution. Trans boundary air pollution का मतलब क्या है? देखो ट्रांस बाउंड्री का मतलब क्या है, ऐसे होता है सर ये। ट्रांस बाउंड्री का मतलब क्या होता है? ट्रांस बाउंड्री एक ऐसा वर्ड है जो कि सिर्फ यहाँ पर अगर मान लो अगर ये ट्रांस बाउंड्री एयर पोल्यूशन लिखा है तो एक सिर्फ एक पर्टिकुलर एरिया के अलावा जो पोल्यूशन है वो दूसरे एरिया में भी फैल रहा है, दैट इज ट्रांस बाउंड्री। जो एयर पोल्यूशन है वो सिर्फ एक पर्टिकुलर स्पेसिफिक एरिया को तो इफेक्ट कर रहा है, साथ साथ वो दूसरे आसपास वाले एरिया को भी इफेक्ट कर रहा है, इसको हम बोलते हैं ट्रांस बाउंड्री। तो यहाँ पर जो कन्वेंशन हुई थी वो किस पे हुई थी? Long long range trans boundary air pollution, कि यहाँ पर जो एयर पोल्यूशन एक एरिया पे इफेक्ट कर रहा है वही एयर पोल्यूशन जो है दूसरे एरियाज पे भी इफेक्ट करता है, इसका मतलब ट्रांस बाउंड्री होता है, ठीक है। ट्रांस बाउंड्री का मतलब अगर एक पार्ट इफेक्ट हो रहा है तो उसके आसपास वाले एरियाज भी इफेक्ट होते हैं। तो जो कन्वेंशन हुई थी ट्रांस बाउंड्री एयर पोल्यूशन की, इसको साइन कब किया गया था? इस कन्वेंशन को 1979 में, और ये आया कब था, लागू कब हुआ था? 1983 में। साइन कब हुआ था? 1979 में, और लागू कब किया गया था? 1983 में। जिन्होंने क्या बोला था कि जो एयर पोल्यूशन है, है ना, उसको हमें क्या करना है, रिड्यूस करना है। मतलब अगेन यहाँ पर ह्यूमन Environment के बारे में बात की गई थी, क्योंकि जो एयर पोल्यूशन है वो क्या करती है, Environment को बहुत ज्यादा हार्म करता है। तो यहाँ पर जो एम था या इसका ऑब्जेक्टिव था वो क्या था कि हमें किस तरीके से एयर पोल्यूशन को कंट्रोल करना है। तो एम क्या था इस कन्वेंशन का कि हमें क्या करना है, जो लिमिट्स है, जो एयर पोल्यूशन की लिमिट्स है उसको कम करना है, क्योंकि हम क्या कर सके, Environment को प्रोटेक्ट कर सके। साथ साथ यहाँ पर हमें क्या करना है, एयर पॉल्यूटेंट्स जितने भी हैं उसको हमें रिड्यूस करना है। एयर पॉल्यूटेंट के साथ साथ अगर एक एरिया अफेक्टेड है तो उसके जो आजू बाजू वाले एरियाज हैं उनको भी हमें प्रोटेक्ट करना है, क्योंकि ट्रांस बाउंड्री का मतलब ये होता है कि अगर एक एरिया इफेक्ट है तो उसके साथ में दूसरा एरिया भी इफेक्ट होता है। तो इसलिए हमें क्या करना है, एयर पोल्यूशन को यहाँ पर कंट्रोल करना है। तो जो कन्वेंशन हुई थी 1979 में, जो कि लागू कब की गई थी 1983 में, उसमें किस चीज के लिए बोला गया था कि हमें किस तरीके से एयर पोल्यूशन को कंट्रोल करना है, क्योंकि अगर हम एयर पोल्यूशन को कंट्रोल करेंगे तो क्या होगा, अपना एरिया जो इफेक्टेड एरिया है वो भी ठीक रहेगा और जो दूसरा एरिया अफेक्ट हुआ है एयर पोल्यूशन की वजह से वो भी सही रहेगा। ओवरऑल इसमें ह्यूमन Environment के बारे में बात की गई थी। Parties develop policies and strategies to combat the discharge of air pollutants through exchanges of information, consultation, research and monitoring. Air pollution किसकी वजह से होता है? हार्मफुल पॉल्यूटेंट्स की वजह से, चाहे उसमें आपके परसिस्टेंट ऑर्गेनिक पॉल्यूटेंट्स आए, ठीक है, चाहे इसमें आपके पास ओनली ऑर्गेनिक या इनऑर्गेनिक पॉल्यूटेंट्स आते हैं। तो यहाँ पर उनको हमें क्या करना है, पॉल्यूटेंट्स को कम करना है, जो कि यहाँ पर एयर पोल्यूशन के मेजर कारण होते हैं। जो कन्वेंशन है, ये कन्वेंशन किसने इंप्लीमेंट की? By the European monitoring and evaluation programme, जो कि किसके अंडर आता है? यूएनईसीएफ के अंडर ये आता है। इंडिया जो था इस कन्वेंशन का पार्ट नहीं था, ठीक है, इंडिया को छोड़ के और जो कंट्रीज थी वो इस कन्वेंशन का पार्ट थी कि हमें क्या करना है, जो एयर पोल्यूशन है उसको कंट्रोल करना है। नेक्स्ट एटी, 1985 में, ये बहुत ही ज्यादा इंपॉर्टेंट है, बहुत ज्यादा एग्जाम में इससे क्वेश्चन पूछा जाता है, that is Vienna convention. Vienna convention किस पे थी कि हमें प्रोटेक्शन किसका करना है, ओजोन लेयर को प्रोटेक्ट यहाँ पर करके रखना है। जो वियना कन्वेंशन हुई थी that was adopted in 1985, 1985 में ये वियना कन्वेंशन आई और इसका ऑब्जेक्टिव क्या था कि जो एटमो-, जो स्ट्रेटोस्फेरिक लेयर में ओजोन लेयर है उसको हमें क्या करना है, प्रोटेक्ट करना है। तो इसका ऑब्जेक्टिव क्या था, इसको अडॉप्ट किया गया 1985 में और क्या करना है, प्रोटेक्शन की किस किस बारे में बात की गई थी। अब देखो ये सारी कन्वेंशन है। कन्वेंशन क्या मैंने आपको बताया था फर्स्ट वीडियो में कि कन्वेंशन और कॉन्फ्रेंस में क्या डिफरेंस होता है। जो ये अभी हम सारे कन्वेंशन के बारे में डिस्कस कर रहे हैं। कन्वेंशन क्या है, जितने भी यहाँ पर म्यूचुअल एग्रीमेंट्स होते हैं, ठीक है, एक स्मॉल मीटिंग है, गैदरिंग्स है, जहां पर एक कॉमन प्रॉब्लम के बारे में डिस्कस किया जाता है और उसका एक सोल्यूशन निकाला जाता है। तो वियना कन्वेंशन किससे रिलेट थी, ओजोन लेयर की प्रोटेक्शन से, कि हमें ओजोन लेयर को क्या करना है, प्रोटेक्ट करना है। तो अडॉप्ट कब हुई थी, 1985 में। किसके ऊपर थी, ऑब्जेक्टिव क्या थे कि हमें अर्थ में जो स्ट्रेटोस्फेरिक लेयर में ओजोन लेयर है उसको क्या करना है, प्रोटेक्ट करना है। तो 2009 में the Vienna convention become the first convention of any kind to achieve the universal ratification. Ratification का मतलब होता है साइन करना, है ना। तो यहाँ पर जो वियना कन्वेंशन थी 2009 में ऐसी फर्स्ट कन्वेंशन थी जिन्होंने यहाँ पर यूनिवर्सल रेटिफिकेशन को अचीव किया था, मतलब साइन किया था, तो उस चीज पे उन्होंने काम भी किया था कि ओजोन लेयर को हम किस तरीके से प्रोटेक्ट कर सकते हैं। अगेन जो ओजोन लेयर का डिप्लीशन है वो भी तो यहाँ पर ह्यूमन की हार्मफुल एक्टिविटीज की वजह से ही हो रहा है, है ना। तो इसलिए क्या करना है, यहाँ पर इन ओजोन लेयर को प्रोटेक्ट करके रखना है। तो इस कन्वेंशन में बात की गई थी किसके बारे में, ओजोन लेयर की प्रोटेक्शन के बारे में। ऑब्जेक्टिव्स क्या था यहाँ पर कि हमें सिस्टमैटिक ऑब्जर्वेशन रखना है, उस पर रिसर्च करना है, इंफॉर्मेशन एक्सचेंज करना है on the effect of human activities, कि जो ह्यूमन एक्टिविटीज की वजह से ओजोन लेयर डिप्लीशन हो रहा है उसको हम किस तरीके से रोक सकते हैं, कौन कौन से ऐसे हम प्रोटेक्टिव मेजर्स यूज कर सकते हैं कि हम ओजोन लेयर को प्रोटेक्ट कर सके, क्योंकि मेनली किस पे था ozone layer depletion, human harmful activities पे। तो ह्यूमन की जो एक्टिविटीज है जैसे आपका डिफोरेस्टेशन है, एफोरेस्टेशन है, है ना, इसको क्या करना है, हमें रोकना है, उस पर सिस्टमैटिक ऑब्जर्वेशन रखना है, साथ साथ इन पे रिसर्च करना है और क्या देखना है कि हम ओजोन लेयर को कितना यहाँ पर प्रोटेक्ट कर सकते हैं। नेक्स्ट कन्वेंशन की अगर मैं बात करूं तो नेक्स्ट कन्वेंशन थी मॉन्ट्रियल प्रोटोकॉल, जो कि हुई थी 1987 में। ये भी बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है, ये भी एग्जाम में पूछी जाती है। एक तो वियना कन्वेंशन और एक मॉन्ट्रियल प्रोटोकॉल, ठीक है। मॉन्ट्रियल प्रोटोकॉल किस पे बेस्ड थी कि ऐ-, ऐसे सब्सटेंस जो कि ओजोन लेयर को डिप्लीट कर रहे हैं, है ना, जिसकी वजह से ओजोन लेयर खत्म हो रही है, उन सब्सटेंसेस को हमें क्या करना है, रोक उन पे लगानी है। तो मॉन्ट्रियल प्रोटोकॉल भी एक इंटरनेशनल ट्रीटी थी जिन्होंने किसके बारे में बात की गई थी, again for the protection of ozone layer. Ozone layer के प्रोटेक्शन की बात की गई थी। वियना में भी ओजोन लेयर के प्रोटेक्शन की बात की गई थी, लेकिन जो मॉन्ट्रियल प्रोटोकॉल था उसमें बोला गया कि जितने भी ओडीएस है, that are ozone depletion substances, जितने भी ओजोन डिप्लीशन सब्सटेंसेस है जो ओजोन लेयर को खत्म कर रहे हैं, उसको हमें क्या करना है, प्रोटेक्ट करना है, उनको हमें खत्म करना है। जितने भी ओडीएस है, ओजोन डिप्लीशन, जो ओजोन डिप्ल-, जो, जो ऐसे सब्सटेंस जो ओजोन को डिप्लीट कर रहे हैं, उनको हमें क्या करना है, बचाना है, उनको हमें प्रोटेक्ट करना है। ओजोन लेयर को बेसिकली यहाँ पे प्रोटेक्ट करना है फ्रॉम द हार्मफुल ओडीएस। तो जो इंटरनेशनल ट्रीटी साइन हुई थी इसमें बात की गई थी कि जितने भी यहाँ पर हेलोजिनेटेड हाइड्रोकार्बन्स है, हेलोजिनेटेड हाइड्रोकार्बन्स मतलब जो ओजोन लेयर को क्या कर रहे हैं, खत्म कर रहे हैं, जिस इसमें आपके सारे ओडीएस भी आते हैं, जितने भी ओडीएस हैं, ओजोन डिप्लीशन सब्सटेंसेस हैं या फिर हेलोजिनेटेड हाइड्रोकार्बन्स हैं, ये सब क्या करते हैं, ये सब किसके लिए रिस्पॉन्सिबल होते हैं, ये रिस्पॉन्सिबल होते हैं आपके, अ, ओजोन लेयर की डिप्लीशन के लिए। तो जितने भी इसमें ओजोन डिप्लीशन सब्सटेंसेस थे, जिसमें अगर क्लोरीन भी आता है, ब्रोमीन भी आता है, ठीक है, ये सारे सब्सटेंसेस होते हैं, फ्लोरीन है, क्लोरीन है, ब्रोमीन है, ये सब तो ज्यादा हार्म नहीं करते हैं, लेकिन जो भी हाँ, जिन, जितने भी ओडीएस सब्सटेंस है जिनका कंसंट्रेशन अगर एटमॉस्फेयर में ज्यादा हुआ तो ये किसके लिए रिस्पॉन्सिबल होते हैं, ओजोन लेयर के डिप्लीशन के लिए रिस्पॉन्सिबल होते हैं। ये ट्रीटी जो था सब साइन कब हुआ था, 1987 में, और इसको लागू कब किया गया था, 1989 में। तो आपको ये सारे ईयर्स जो है कन्वेंशन के वो लर्न होने चाहिए। कब हुआ था ये साइन, 1987 में, और लागू कब हुआ था, 1989 में। उसके बाद इसको 5 टाइम रिवाइज किया गया था, 1919 में लंदन में, 1992 में कोपेनहेगन में, 1995 में वियना में, 1997 में मॉन्ट्रियल एंड 1999 में बीजिंग, ठीक है। तो ये सारे रिवाइज्ड मॉन्ट्रियल प्रोटोकॉल था जिन्होंने किसके बारे में बात की गई थी, ओजोन लेयर के डिप्लीशन के बारे में बात की गई थी कि ओजोन लेयर जो है, जितने भी ओजोन लेयर को खराब कर रहे हैं, मींस ओडीएस जो सब्सटेंस है जिनकी वजह से ओजोन लेयर डिप्लीशन हो रहा है, उसको हमें क्या करना है, रो-, उन पे हमें रोकथाम लगाना है, उनको हमें डिप्लीट होने से बचाना है। तो जो मॉन्ट्रियल प्रोटोकॉल था वो किस पे बेस्ड था कि हमें जितनी भी ओजोन लेयर जो खराब हो रही है उसको हमें बचाना है फ्रॉम द हार्मफुल ओडीएस। वियना थी, वियना में भी क्या था कि ओजोन लेयर की प्रोटेक्शन करनी है, लेकिन मॉन्ट्रियल में क्या बोला गया कि जो ओजोन लेयर को डिप्लीट कर रहा है, जिसकी वजह से ओजोन लेयर खराब हो रही है, मींस जितने भी आपके हेलोजिनेटेड हाइड्रोकार्बन्स है या ओजोन डिप्लीशन सब्सटेंस है, उनको हमें क्या करना है, रोकना है। तो ये ट्रीटी कब साइन हुई? 1987 में, और इसको लागू कब किया गया? 1989 में। 5 टाइम इसको रिवाइज किया गया, एक 1990 में, फिर 92 में, फिर 95 में, फिर 97 में और एक 1999 में इनको रिवाइज किया गया। In a major, major innovation, the protocol recognized that all nations should not be treated equally. सारे नेशन को हर एक इक्वली ट्रीट नहीं किया जाता है। ये एग्रीमेंट जो था ये किस पे था कि हमें क्या करना है, ओजोन डिप्लीशन को बचाना है, ओजोन डिप्लीशन, अ, मतलब ओजोन प्रोटेक्शन करना है, जितने भी ओडीएस सब्सटेंस है उनको हमें खत्म करना है, उनको सबको फेस आउट कर देना है। वियना कन्वेंशन जो थी वो किस पे बेस्ड थी? वियना कन्वेंशन को अच्छे से ऑब्जर्व किया गया। मॉन्ट्रियल प्रोटोकॉल ने क्या बोला कि जितने भी आपके 99 ओडीएस हैं, 99 जो ओजोन डिप्लीशन सब्सटेंस है उसको हमें क्या करना है, खत्म करना है, क्योंकि जो ये ओडीएस है ये ग्रीन हाउस गैसेस पे भी इफेक्ट करते हैं, ठीक है, ये भी आपके पोटेंट ग्रीन हाउस गैसेस मानी जाती है। ये आपको सभी को एक चार्ट दिख रहा है, इसको मैं आपको थोड़ा शॉर्ट में समझाना चाहती हूँ, ठीक है। देखो, अगर मैं मॉन्ट्रियल से पहले यहाँ पर आती हूँ, ठीक है, एक पूरा टाइमलाइन बताया हुआ है ट्रीटीज का। सबसे पहले है वियना कन्वेंशन। वियना कन्वेंशन किसके लिए थी? ओजोन लेयर को प्रोटेक्ट करने के लिए, ठीक है, ओजोन लेयर को हमें प्रोटेक्ट करना है। वियना कन्वेंशन किस पे थी? ओजोन लेयर की प्रोटेक्शन के लिए। फिर आया मॉन्ट्रियल प्रोटोकॉल। मॉन्ट्रियल प्रोटोकॉल में क्या बोला कि जो ओजोन लेयर को खराब कर रहे हैं दैट आर द ओडीएस, मतलब ओजोन डिप्लीशन सब्सटेंसेस। जैसे इसमें आपके पास एचएफसीज थे, एचएफसीज का मतलब क्या होता है? हाइड्रोफ्लोरोकार्बन्स और क्लोरोफ्लोरोकार्बन्स। एचएफसीज और सीएफसीज को हमें क्या करना है? खत्म करना है, ठीक है। नेक्स्ट, क्योंकि जो एचएफसीज है या सीएफसीज है क्या करती है? ग्रीन हाउस गैसेस है जो बहुत ज्यादा ग्लोबल वार्मिंग कोज करती है, इनका हाई ग्लोबल वार्मिंग पोटेंशियल होता है, तो हमें इनको क्या करना है? खत्म करना है, ठीक है। ये बात हुई। उसके बाद यहाँ पर आया किगाली एग्रीमेंट। किगाली एग्रीमेंट में क्या बोला गया? किगाली एग्रीमेंट में बोला गया कि it is based on the principle of common but differentiated responsibilities and respective capabilities and recognizing the growing needs or developing nation like India. It is binding from 2019.
ये जो बोला गया था किस पे था? किगाली एग्रीमेंट पे। किगाली एग्रीमेंट में क्या था कि दोबारा से ओडीएस पे ही बोला गया था कि जो भी हमारा क्लाइमेट चेंज हो रहा है उसको हमें प्रोटेक्ट करना है और एचएफसीज को मेनली जो हाइड्रोफ्लोरोकार्बन्स है इसको हमें क्या करना है, प्रिवेंट करना है, इन पे हमें रोकथाम लगानी है। और क्या करेंगे, हमने 2024 और 2026 तक हम क्या करेंगे, 85%, 85% तक हम एचएफसीज को या हाइड्रोफ्लोरोकार्बन को खत्म कर देंगे। कितना परसेंट? 85। और 2047 तक हम क्या करेंगे, इनको कंप्लीट अचीव कर लेंगे। मींस यहाँ पे जितने भी हाइड्रोफ्लोरोकार्बन्स है जो हमारे ओडीएस को खत्म कर रहा है, मतलब सॉरी जो ओजोन डिप्लीशन को खत्म कर रहा है, उस पर हम क्या करेंगे, उसको हम एकदम खत्म कर देंगे। नेक्स्ट हम आते हैं इस साइड पर, ठीक है, ये है आपका मॉन्ट्रियल प्रोटोकॉल। मॉन्ट्रियल प्रोटोकॉल में क्या बात की गई थी, अगेन सीएफसीज की, क्लोरोफ्लोरोकार्बन की, कार्बन टेट्राक्लोराइड, हेलोन्स या मिथाइल ब्रोमाइड, ये सारे क्या है, ये सारे ओडीएस है जो कि क्या करते हैं, ओजोन को खत्म करते हैं, ओजोन लेयर की डिप्लीशन के लिए रिस्पॉन्सिबल होते हैं। तो हमें इनको क्या करना है, खत्म करना है। तो टारगेट क्या बनाया गया कि 2030 तक हम क्या करेंगे, एचएफसीज को हम खत्म कर देंगे, ठीक है। कंट्रीज जो है इसमें एक एक्शन प्लान बनाया गया। एक्शन प्लान क्या था कि हमें क्या करना है, इन सभी फैक्टर्स को खत्म करना है। एक एक्शन प्लान आया जिसको हम बोलते हैं the India cooling action plan, ICAP, India cooling action plan. इनमें अगेन किसकी बात की गई थी, कूलिंग डिमांड की, which will help in reducing both direct and indirect emission. अगर हम एक कूलिंग एक्शन प्लान लगाएँगे तो उससे क्या होगा, जितने भी ओडीएस है वो सब हम क्या कर सकते हैं, रिमूव कर सकते हैं। तो किगाली एग्रीमेंट जो आया वो किस पे था कि हम 85% तक एचएफसीज को यहाँ से रिमूव कर देंगे। 2024 से 26 का टारगेट बनाया गया और 2047 तक बोला गया कि हम इनको अचीव कर लेंगे। सो, ये एक मल्टीलेटरल एग्रीमेंट था, ठीक है, वियना कॉन्फ्रेंस का। और कब आया था वियना, 1988 में। अगेन किसके लिए था, ओजोन लेयर की प्रोटेक्शन के लिए। जो ओडीएस है जैसे क्लोरोफ्लोरोकार्बन है, हाइड्रोफ्लोरोकार्बन है, इनको हमें क्या करना है, रिमूव करना है। ये लीगली बाइंडिंग नहीं था, सभी के लिए लागू नहीं किया गया था, ठीक है, सभी कंट्रीज के लिए लागू नहीं किया गया था। उसके बाद जो आपका कौन सा था, मॉन्ट्रियल प्रोटोकॉल, इसमें किसके लिए बात की गई थी, एचएफसीज को रिडक्शन की बात की गई थी। और जो किगाली एग्रीमेंट था ये किस लिए था कि जो हम मॉन्ट्रियल प्रोटोकॉल में जो इम्प्लीमेंटेशन है वो कैसे करेंगे, ग्लोबल वार्मिंग को हम कैसे खत्म कर सकते हैं, क्योंकि ओडीएस जो सब्सटेंस है वो ग्लोबल वार्मिंग के लिए भी रिस्पॉन्सिबल होते हैं। नेक्स्ट अगर आप इस डायग्राम की तरफ देखो, मॉन्ट्रियल प्रोटोकॉल की अचीवमेंट्स क्या क्या थी। अचीवमेंट क्या थी, ओडीएस जो थे ओजोन डिप्लीशन सब्सटेंसेस, उनको हमने क्या कर दिया, फेस आउट कर दिया था, रिड्यूस कर दिया, जो कि ग्रीन हाउस गैसेस के लिए रिस्पॉन्सिबल है।
उसके बाद 98% जो है ओडीएस वो यहाँ पर हमने निकाल दिए हैं। इस पे हमने बहुत ज्यादा काम किया है। ये सारी अचीवमेंट्स हैं किसकी, मॉन्ट्रियल प्रोटोकॉल की। मॉन्ट्रियल प्रोटोकॉल में क्या बात बोली गई थी कि जो ओजोन डिप्लीशन सब्सटेंसेस है वो जो ओजोन लेयर को डिप्लीट कर रहे हैं उनको हमें रिमूव करना है। उसके बाद यहाँ पर 135 billion ton of CO equivalent to atmospheric emission, जो आपका सीओ गैस है उसको क्या करना है, रिमूव किया है, फेस आउट इसको कर दिया है, ये भी एक अचीवमेंट है। Antarctic ozone hole is no longer increasing its size, जो एंटार्क्टिक ओजोन होल है वो अब ज्यादा इंक्रीज नहीं हो रहा है क्योंकि ओडीएस जो है यहाँ पर सारे निकाल दिए गए हैं, ठीक है। उससे क्या हुआ है, कितना बेनिफिट हुआ है हमारे Environment को as well for the human life. Way ahead for India, और क्या-क्या चीजें अभी हमें करना है, ठीक है। सीएफसीज को और कंट्रोल करना है, ओजोन डिप्लीशन जिस वजह से हो रहा है उसको हमें प्रॉपर क्या करना है, मॉनिटर करना है। ऐसे कुछ अल्टरनेटिव्स ढूँढने हैं जिसकी वजह से हम क्या कर सकते हैं, ओडीएस को रिमूव कर सकते हैं। Developing selecting climate friendly alternatives जैसे रेफ्रिजरेटर्स में, एयर कंडीशनिंग में, फोम प्रोडक्ट्स में, क्योंकि सबसे ज्यादा ओडीएस के चांसेस कहाँ से आते हैं आपके पास, रेफ्रिजरेटर्स हैं, एयर कंडीशनर्स हैं, इनको क्या करना है, इन पे इनकी जो प्रॉपर जो न्यू टेक्नोलॉजीज है उनको अडॉप्ट करना है, साथ साथ इनके अल्टरनेटिव्स को भी यहाँ पर ढूंढना है, ठीक है। उसके बाद जो ओडीएस, अ, फेस आउट है उसमें जो स्टेट्स हैं, जो जो स्टेट्स इन्वॉल्व हैं, कौन कौन से मैकेनिज्म्स यूज कर रहे हैं, कौन से मेथड्स यूज कर रहे हैं, उन सभी को भी मॉनिटर यहाँ पर करना है। तो ये जो एक ओवरऑल चार्ट है किसका है, मॉन्ट्रियल प्रोटोकॉल की अचीवमेंट्स का है। नेक्स्ट यहाँ पर एक आई 1987 में, जो कि बहुत ही ज्यादा इंपॉर्टेंट रिपोर्ट है, that is Brundtland commission, Brundtland report, जिसको इस रिपोर्ट का नाम क्या है, आवर कॉमन फ्यूचर। किसके बारे में बात की गई, again environment and human development के बारे में बात की गई है, किसमें, ब्रुंटलैंड कमीशन में या ब्रुंटलैंड रिपोर्ट में, जो कि 1987 में आया था। किसमें इसको साइन कब किया गया था, 1987 में। किसके बारे में बात की गई थी यहाँ पर कि हम ह्यूमन Environment को कैसे प्रोटेक्ट यहाँ पर कर सकते हैं। जो ब्रुंटलैंड कमीशन थे उसका ऑब्जेक्टिव क्या थे कि हमें कैसा चाहिए, सस्टेनेबल डेवलपमेंट चाहिए, है ना, कि जो रिसोर्सेज अब हमारे पास अवेलेबल है उनको हम फ्यूचर में भी किस तरीके से यूटिलाइज कर सकते हैं, किस तरीके से हम उनको सेव जो है वो फ्यूचर पर्पसेस के लिए कर सकते हैं। तो जो ब्रुंटलैंड रिपोर्ट आई उसने एक टर्म दी, that is sustainable development. Sustainable development के बारे में बोला गया कि सस्टेनेबल डेवलपमेंट क्या है कि जो नीड्स हमें प्रेजेंट में है वो हम पूरा करें और हम फ्यूचर के लिए भी क्या कर सके, अपने रिसोर्सेज को बचा सके, ठीक है, ताकि फ्यूचर में भी हमें किसी भी तरीके की परेशानी ना हो। तो सस्टेनेबल डेवलपमेंट को क्या, कि, किस वर्ड, मतलब जो सस्टेनेबल डेवलपमेंट था, जो वर्ड रिकॉग्नाइज हो वो किसमें आया, आवर कॉमन फ्यूचर रिपोर्ट में, जिन्होंने ह्यूमन प्रोटेक्शन के बारे में बात की गई थी कि हमें जो हमारे पास जो रिसोर्सेज है उसको मैं प्रेजेंट में यूज करना है और फ्यूचर के लिए भी क्या करना है, यहाँ पर बचा कर रखना है। Next, the prominence given to the needs reflect a concern to eradicate poverty and meet basic human need. कि जो रिसोर्सेज है उनको हमने अच्छे तरीके से यूटिलाइज करना है ताकि हम पॉवर्टी को खत्म कर सके और बेसिक ह्यूमन नीड्स को फुलफिल कर सके। तो ये 1987 का था। 1989 में एक Basel convention I on the control of trans boundary movement of hazardous waste and their disposal. एक हमने ट्रांस बाउंड्री एयर पोल्यूशन पढ़ा था कि अगर एक एरिया इफेक्ट है एयर पोल्यूशन से तो उसके अगल बगल वाले सारे एरियाज भी इफेक्ट होते हैं, दैट इज अ ट्रांस बाउंड्री। अब हमने ट्रांस बाउंड्री हैजार्डियस वेस्ट के बारे में बात की गई है कि जो वेस्ट हम जन-, वेस्ट जनरेट होता है या ह्यूमन हार्मफुल एक्टिविटीज की वजह से जो हम वेस्ट को ऐसे डिस्पोज ऑफ कर देते हैं वो भी क्या करता है, Environment को खराब करता है। तो एक कन्वेंशन आई किससे रिलेटेड कि हमें हैजार्डियस वेस्ट और उनका जो डिस्पोज ऑफ कर रहे हैं वो हम कैसे करेंगे। ये भी एक इंटरनेशनल ट्रीटी थी कि जिसमें हमें क्या करना है, हैजार्डियस वेस्ट को खत्म करना है। जितना भी वेस्ट आता है चाहे वो किसी भी इंडस्ट्री से आता है उसको हमें प्रॉपर डिस्पोज करना है। तो ये एक किसमें बात की गई थी 1989 में जो कन्वेंशन आई थी। अगेन ये कन्वेंशन किस पे थी, ह्यूमन हेल्थ को कैसे प्रोटेक्ट करना है, Environment को कैसे प्रोटेक्ट करना है, किससे, जो भी यहाँ पर हैजार्डियस वेस्ट की मूवमेंट हो रही है, ठीक है। जैसे मान लो वेस्ट है, है ना, वेस्ट को आपने अच्छे से डिस्पोज ऑफ नहीं करा, ऐसे Environment में जला दिया, तो उससे क्या हो रहा है, एयर पोल्यूशन, तो वो वाला एरिया तो अफेक्ट हो रहा है, उसके बगल वाला एरिया भी क्या होता है, इफेक्ट होता है। तो इसके हमें क्या करना है, जो हैजार्डियस वेस्ट है उनका प्रॉपर डिस्पोजल करना चाहिए, क्योंकि जो हैजार्डियस वेस्ट होता है वो टॉक्सिक होता है, पॉइजनस हो सकता है, एक्सप्लोजिव एंड कोरोसिव भी हो सकता है, फ्लेमेबल हो सकता है, एक्सोटॉक्सिक एंड इन्फेक्शन वेस्ट भी हो सकता है। क्योंकि जितने भी आपके मेडिकल वेस्ट है, न्यूक्लियर वेस्ट है, ये सारे Environment को तो हार्म करते हैं, साथ साथ अगर इनमें जो फ्री रेडिकल जनरेट होते हैं अगर ह्यूमन बॉडी में जाते हैं तो it can cause also cancer और द स्किन कैंसर इन्फेक्शन या फिर लंग कैंसर के चांसेस भी यहाँ पर बढ़ जाते हैं। तो इसलिए हमें इन हैजार्डियस वेस्ट को क्या करना है, खत्म करना है। नेक्स्ट कन्वेंशन आई 1992 में, जो आप सभी को मालूम है, दैट इज अर्थ समिट एजेंडा 21 के नाम से जाना जाता है। किसके बारे में बात की गई, अगेन यहाँ पर Environment एंड डेवलपमेंट के बारे में बात की गई। कब आया था, 1972 में जो स्टॉकहोम डिक्लेरेशन हुई थी, और 1982 में जो Rio de Janeiro, Rio de Janeiro में जो डिक्लेरेशन आई थी वो कब हुई थी, 1992 में। किस पे बात की गई थी यहाँ पर, रियो डिक्लेरेशन के नाम से भी आप इसको जानते हो, ह्यूमन Environment के बारे में बात की गई थी। 179 कंट्रीज ने इसमें पार्टिसिपेट किया था, जिसको हम अर्थ समिट के नाम से जानते हैं। ठीक है, यहाँ पर ग्लोबल और Environment प्रॉब्लम के बारे में डिस्कस किया गया। सबसे बड़ी इंटरनेशनल कॉन्फ्रेंस आज तक की कौन सी थी, अर्थ समिट, जो कि कब हुई थी, 1992 में।
नेक्स्ट यहाँ पर जो एजेंडा 21 या आप रियो डिक्लेरेशन बोल सकते हो, इसमें क्या-क्या चीजें देखी गई। सबसे पहले रियो डिक्लेरेशन, फिर एजेंडा 21 के बारे में डिस्कस हुआ, फिर जो नॉन बाइंडिंग प्रिंसिपल्स थे फॉरेस्ट्री के कि किस तरीके से हम Environment को प्रोटेक्ट कर सकते हैं, क्लाइमेट चेंज पे डिस्कशन हुआ, बायोडाइवर्सिटी की प्रोटेक्शन के बारे में जो कन्वेंशन हुई थी उस पे यहाँ पर डिस्कशन किया गया था। एजेंडा 21 जो हुआ था वो किसका एक ब्लूप्रिंट था कि हम किस तरीके से यहाँ पर ह्यूमन Environment को सेव कर सकते हैं। तो यहाँ पर दिस इज 1992 में जो क्या हुआ था, यहाँ पर अर्थ समिट हुआ था। नंबर जो 21 है दैट इज एजेंडा 21 में जो 21 है उसका मतलब है ट्वेंटी फर्स्ट सेंचुरी, ठीक है। एजेंडा 21 कब हुआ था? 1992 में, अगेन अर्थ समिट का ही पार्ट था जो कि रियो डी जेनेरो में हुआ था 14 जून 1992 में, जहां पे 179 गवर्नमेंट ने वोट किया था कि हम इस प्रोग्राम को अडॉप्ट करेंगे। इस प्रोग्राम में के ऑब्जेक्टिव्स क्या थे? अगेन ह्यूमन Environment को प्रोटेक्ट करना है, सस्टेनेबल डेवलपमेंट यहाँ पर करके रखना है। इंप्लीमेंटेशन जो हुआ था एजेंडा 21 का, उसमें क्या था, ये सिर्फ एक आपका इंटरनेशनल लेवल पे नहीं जबकि नेशनल और रीजनल और लोकल लेवल्स पे भी लागू किया गया था। 1997 में जो आपका यूएन मीटिंग हुई थी, यहाँ पर जनरल असेंबली ऑफ द यूएन एक, एक नया सेशन हुआ था जिसमें यहाँ पे ही appraises 5 years of progress on the implementation of agenda 21। Agenda 21 के जब 5 इयर्स हो गए थे 1997 में एक जनरल असेंबली यहाँ पर बनाई गई, बनाई गई थी, ठीक है। उसके बाद जोहान्सबर्ग प्लान ऑफ इंप्लीमेंटेशन, यहाँ पर एक जोहान्सबर्ग डिक्लेरेशन भी थी, ठीक है, वो भी किस पे थी, अगेन, अ, ह्यूमन Environment के प्रोटेक्शन के बारे में थी। फिर यहाँ पर बने थे एमडीजी गोल्स, जिसको मिलेनियम डेवलपमेंट गोल्स बोलते हैं, जहां पर इन सारे गोल्स जो 8 गोल्स थे उन 8 गोल्स के बारे में यहाँ पर डिस्कशन किया गया था। तो ये पूरी समिट हुई थी जिन्होंने Environment के बारे में बात की गई थी। आगे हम पढ़ेंगे, मैंने गोल्स के बारे में आपको डिस्कस कर लिया जिसमें हमने एमडीजी और एसडीजी गोल्स ऑलरेडी डिस्कस कर लिए थे। ये पूरा अर्थ समिट है जो कि आपको लर्न होना चाहिए क्योंकि इस अर्थ समिट से बहुत सारे क्वेश्चंस एग्जाम में पूछे जाते हैं। सो, मिलते हैं स्टूडेंट्स आपसे नेक्स्ट क्लास में कुछ नए International Agreements के साथ। तब तक आप ऐसे ही पढ़ते रहिए, वीडियो को शेयर, लाइक और चैनल को सब्सक्राइब जरूर करिए। Thank you so much students.